खारगे जी आपने बड़ी सही बात बोली, जहां तक आप हमारी मदद कर सकते थे, उसी लेवल तक मदद की, देखिए, ये चुनाओ इंडिया गटबंदन और कॉंग्रेस पार्टी सिरफ एक राजनेतिक दल के खिलाफ नहीं लड़ी थी, ये चुनाओ हम पीजेपी, एक राजनेतिक दल, हिंदुस्तान के इंस्टिउशन्स, हिंदुस्तान का जो पूरा गवरनन्स का स्ट्रक्चर है, इंटेलिजन्स एजन्सीज, CBI, ED, ये सब, आधी जुडिशरी, इन सब के खिलाफ हम लड़े थे, क्योंकि इन सब संस्ताओं को, इन सब और अमित शाह जी ने, क्याप्चर करा, धमकाया, डराया, पर इसकी तो मैं बात करता रहता हूँ, आपको मतलब काफी बार कहा है, कि आपका भी रोल रहना चाहिए, और उस रोल को काफी लोगों ने किया, काफी लोगों ने खुल के किया, काफी लोगों ने छुप के किया और आपके emotions कहां थे हमें मालूम है लड़ाई समविधान को बचाने की थी constitution को बचाने की थी और मैं आपको सच बताऊं तो मेरे mind में था पहले से जब इन्होंने हमारा bank account cancel किया जब chief ministers को jail में डाला पार्टियां तोड़ी मेरे mind में था कि हिंदुस्तान की जनता अपने समविधान के लिए एक साथ खड़ी होके लड़ जाएगी और ये सच साबित हुआ मुझे में भरोसा था और मैं हिंदुस्तान की जनता से इंडिया गटबंदन के पार्टनर्स से Congress Party के हमारे सब नेताओं और बबर शेर कार्यकरताओं से दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ आपने सविधान को बचाने का पहला और सबसे बड़ा कदम ले लिया है Congress Party Congress Party ने इस चुनाओं में Congress Party के सब नेताओं ने दो तीन चीज़ें की सबसे पहले हमने इंडिया गटबंदन के पार्टनर्स की रिस्पेक्ट की उनकी जो विशिस थी उनको हमने साथ लिया और आपने देखा होगा कि जहां भी गटबंदन लड़ा हम एक होके लड़े दूसरी बात Congress Party ने Clarity से प्रो पूर विज़न प्रो प्रड़क्शन विज़न हिंदुस्तान को इंडिया गटबंदन ने साफ दे दिया है यह जो हमारा परफॉर्मन्स हुआ है इंडिया गटबंदन का परफॉर्मन्स हुआ है इसके पीछे Constitution जो रेजर्वेशन पर बीजेपी ने आकरमन किया गरीबी अधानी जी के आपने स्टॉक्स तो देखे होंगे देखें देखें हैं उस टॉक्स उनके तो बड़ी इंट्रेस्टिंग बात है जनता अधानी जी को मोधी जी से डाइरेक्टली को रेलेट कर रही है मोधी जी की हार होती है स्टॉक मार्केट कहता है मोधी जी गए तो अधानी जी गए मतलब डाइरेक्ट रेलेशन्शिप है करप्शन की रेलेशन्शिप है और देश ने नरेंदर मोधी जी को साफ कह दिया है कि हम आपको नहीं चाते हैं and this is the main thing that this election has said the country has unanimously and clearly stated we do not want Mr. Narendra Modi and Mr. Amit Shah to be involved in the running of this country we do not like the way they have run this country we do not appreciate the way they have attacked the constitution we do not appreciate the way they have run this country for the last 10 years so that is a huge message to Mr. Narendra Modi I'd like to thank everybody who has participated in this election I am extremely proud of the people of India I am extremely proud of the people who have resisted this onslaught on the constitution और अन्त में मैं आपको कह दूँ कि इसको बचाने का काम हिंदुस्तान के सबसे गरीब लोगों ने किया है सबसे गरीब लोगों ने किया है मजदूरों ने किया है किसानों ने किया है गलेटों ने किया है आदिवासियों ने किया है पिछडों ने किया है इन लोगों ने इस constitution को बचाया है इस constitution ये constitution देश की आवाज है बहुत सारे लोग ने इसको नहीं बचाया चुप रहे गए थे मगर हिंदुस्तान के सबसे गरीब लोग सबसे कमजोर लोग खड़े हो गए और उन्होंने इस Constitution का बचाया मैं उनका धन्यवाद करना चाहता हूं उनसे कहना चाहता हूं कि Congress Party आपके साथ खड़ी है जो हमने आपको वाइदे किये थे हम वो वाइदे आपके लिए पूरे करेंगे जाती जनगरना महालक्ष्मी ये हमारे वाइदे हैं धन्यवाद शुक्रिया राउल जी अभी तीन चाह सवाल सिर्फ हम लेंगे एक मिनिट एक मिनिट एक मिनिट शांथ हो जाईए प्लीज शांथ हो जाईए प्लीज शांथ हो जाईए एक मिनिट शांथ हो जाईए एक मिनिट शांथ हो जाईए एक बिनिट खरके जी और रहुल जी आपका चार पांच सवार लेंगे Sanjeev, हां ची एक बिनिट एक एक करके चिलाएगा मत प्लीज हां Sanjeev रहुल जी रहुल जी रहुल जी रहुल जी एका पांच बैस वुन भूला अजन थे पार इन कातनल में परण some of its partners have been your partners in the past, including the TDP and the JDU. So have you decided to sit in the opposition or there are chances of government formation by the India government? We, as we have said earlier, we are going to have a meeting with our partners, the India Alliance partners. I believe that meeting is tomorrow and these questions will be raised there and they will be answered there. We are, we respect our Alliance partners and we are not going to make statements in the press without asking them their opinion. Sir, you are saying that this is a horrible victory of Hindustan, a victory of saving the world. So if you are sitting in Vipaksh and do not make the government because the number is not the number of India and India Alliance. And if they do not make the number, then how do you do not make the number of Indians to give their rights? How do you do not make the number of Indians to give their rights? That is the question that you are asking from the other way. Tomorrow we will decide. There is a meeting of Indian government in India. Tomorrow we will decide our lines tomorrow. We will do not make the number of Indians to give their rights. So we will do not make the number of Indians to give their rights. And if we are doing so, we will not make the number of Indians to give them an answer, but we will be making the number of Indians to give them a number of Indians. चाहिए क्या आपको लगता है कि बीजेपी में भी खेमे बंदी होगी इसको लेके और क्या खुद नरेंद मोदी को ये फैसला लेना चाहिए देखिए अभी राहूल गांदी जी ने आपके सामने स्पस्ट किया जब तक हम अपने अलाइंस पार्टनर से बात नहीं करेंगे और जो नए पार्टनर हमको जुड़ने वाले हैं उनसे भी किस तरीके से हम बात करके अपने को मिजॉर्टी बना सकते हैं वो देखेंगे सारे स्टैटिजीज अगर यहीं मैं बोलूँगा फिर मोदी जी हुशार हो जाएंगे इसलिए जराम जी जराम जी जराम जी और आप दोनों सीटों से जीते हैं बधाई आप कौन सी सीट रखने वाले हैं नहीं सब दोनों सीटों से जीता हूँ और राइबरेली और वाइनार्ड के जो वोटर्स हैं उनका दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ अब डिसाइड करना है कौन सी सीट पे मैं रहूंगा थोड़ा पूछूंगा और फिर डिसाइड करूंगा दोनों सीटों में तो नहीं रह सकता हूँ बट अभी डिसाइड नहीं किया है राउल जी भारत जोड़ो यात्रा के लिए जब आप निकले थे तब से लेके अब तक काफी काफी लंबी यात्रा रही काफी बीच में उतार चड़ावाए अब सौ का अकड़ा आपने चुआ है 2009 में जब इसी तरह का मैंडिट आया था तो पार्टी के अंदर दो रहाया थी एक हम विपक्ष में रहे पार्टी मच्बूत करे या सरकार के साथ जाने 2009 में 2009 में 49 में दोबारा जब वहुमत मिला था तब एक रहा थी कि आव विपक्ष की politics करके party को मजबूत करें अब आपकी रहा हूं अब आप से पूछ रहा हूं दो दो चीज़ है दो चीज़ है दो चीज़ है यह जो mandate मिला है आप opposition में रहके आप और party मजबूत करना चाहते हैं या सरकार प Congress party है बाकी party है और उनके साथ अभी हमारा discussion नहीं हुआ है हमने उन से कहा था इंडिया partner से कहा था कि चुनाओ के बाद पांच तारी को हमारी meeting होगी और उस meeting में हम ये जो सवाल है इसको decide करेंगे तो सच मुझ में इस सवाल का जवाब आज हमारे पास है नहीं कल होगा अमेठी में आपके लिए कहा गया कि राहूल गांदी ने अपने पीए को चुनाओ लाड़ा दिया अब उनी किशोरी लाल शर्मा जी जो है वो वो 40 साल से अमेठी में Congress Party के लिए काम कर रहे हैं और उनका अमेठी की जनता के साथ रिष्टा है शायद BJP के लोगों ये बात समझ नहीं आई थी कि किशोरी लाल शर्मा जी अमेठी से बहुत closely connected व्यक्ति हैं और इसलिए उनकी जीत निश्चित थी और मैं उनको congratulate करना चाहता हूँ कि अच्छी तरह वो जीते हैं और उनको उनको बारे में ये कहना कि वो PA है ये बिल्कुल गलत है ये offensive है ये नहीं कहना चाहिए राहुल जी मैं मोहित हूँ न्यूज निशन से आपने एक बात बोली जो मैं इसके जवाब देना चाहता हूँ देखिए UP की जनता से मैं कहना चाहता हूँ आपसे जादा political wisdom मतलब आपने कमाल करके दिखा दिया यूपी के जनता ने कमाल करके दिखा दिया नहीं ने बहुत सारे states ने कमाल करके दिखाया मगर बीजिद यूपी ने हिंदुस्तान की राजनेती समझ कर constitution पर खत्रा समझ कर उत्तर प्रदेश ने constitution की रक्षा की है और मैं सब states का धन्यवाद करना चाहता हूँ मगर उत्तर प्रदेश को मैं special कहना चाहता हूँ आपने congress party का इंडिया गटबंधन का समर्थन किया बहुत बहुत धन्यवाद राहुल जी राहुल जी आख्री सवार और इसमें यूपी में एक और बात मैं बोल देता हूँ एक और बात यूपी के बारे में बोल देता प्रियंका गांधी का भी काम है तो यहाँ पीछे खुपी होई है